अगर आपके बच्चे भी सब्जी रोटी खाने के लिए नखरे करते ही तो उन्हें आटे से बनाएए नान पिजा एक बार जरूर बना कर खिलाएए बच्चे बाहर का बर्गर पिजा खाना भूल जाएंगे इस नान में आटा, सब्जी और देशी घी के ऐसे पोशक तत्वे हैं जो बढ़ते बच्चों के लिए काफी जादा जरूरी है तो ये सब्जी रोटी खिलाने का आइडिया आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज प्लीज कमेंड में जरूर बताना चलिए आज की नी रिस्पी शुरू करते हैं तो यहाँ पर हमने आधा कप दूद लिया है इसमें हमें आधा कप दही डालना है लेकिन ध्यान रहे दही आपको डाइरेक्ट फ्रीज का नहीं डालना है दो टेबली स्पून रिफाइन ओल दो टेबली स्पून मिल्क पाउडर और एक चम्मच शक्कर आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा औरिगेनो डालेंगे इसे बहुत अच्छा फ्लिवर आएगा और एक सेशे मेंने इनो डाला है आप चाहे तो बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोड़ा भी डाल सकते ही इनो डाले के बाद जैसे मिक्स करेंगे यह देखे यह कितने अच्छे से रियक्ट करने लगेगा और बहुत अच्छे से फर्मेंट होने लगेगा अब दोस्तो इसमें हम एड़ करेंगी दो कब गेहों का आटा दोस्तो मेरे बच्चे काफी ज़दा पसंद करते हैं और मैं इसे अक्सर गर में बनाया करती हूँ तो आज मैं गेहू के आटे से ये रेसिपी बना रही हूँ और अगर आपके बच्चे सबजी रोटी नहीं खाते हैं तो उन्हें सबजी रोटी खिलाने का इससे अच्छा तरीका आपको कोई नहीं बताएगा अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और डाला है तो यहाँ पर आपको बिल्कुल चपाती के आटे की तरह इसका आटा लगाना है और इसे 10 से 12 बार पटकना है ताकि हमारा जो आटा है वो काफी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और एक तम मुलायम बनकर तयार हो इसे डख कर हमें 15 से 20 मिनट के लिए रखना है तब तक हम स्टफिंग तयार करेंगे तो यहाँ पर मैंने पैन लिया है इसमें थोड़ा सा आपको तेल लेना है बस एक चम्मच जितना और इसमें हम डालेंगे बारिक कटीवी लसुन की कलिया अब लसुन को हमें अच्छे से ब्राउन होने तक पका रहा है जैसे यह ब्राउन होगा हमें इसमें बहुत सारे सबजिया डालनी है लेकिन आपके पास जो सबजिया हो वो आप डाल सकते हैं मैंने यह पर प्याज, गाजर, शिमला मिच, स्वीट कॉन और पत्ता को भी डाली है साथी थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे हाई फ्लिम पर 5-6 मिनिट के लिए पकाएंगे चलिए सबजी तयार है, अब हम इंस्टेंट पिज़ा सॉस बनाते ही तो यहाँ पर मैंने 2 टेबले स्पून टेमेटो केचप लिया है इसमें 2 टेबले स्पून सेजवान चक्नी डालेंगे और थोड़ा सा औरिगेनो डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे, तो यह हमारी इंस्टेंट पिज़ा सॉस बनकर तयार हो जाएगी जो हमारे नान पिज़ा को बहुत अच्छा टेस्ट देगी आटे को देख लेते ही, तो लगबग 20 मिनट हो चुके ही, आटे को रेस्ट लेते हुए तो पाटे पर मैंने ले लिया है थोड़ी सी कॉलांजी और हरी धनिया अब जो आटा लिया था हमने उसका एक पेड़ा बना कर ये कॉलांजी धनिया अच्छे से चिपकाना है और इसकी रोटी बनाना है, तो सोखा अटा लगा कर जैसे हम घर पर रोटी या चपाती बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको पतली रोटी बनाना है इसे उल्टे साइट कर लेना है मतलब जहाँ पर धन्या और कलोंजी लगाई है न उसके उल्टे साइट हमें ये पिज़ा सॉस लगानी है जो हमने अभी घर पर बनाई है अब इसके अंदर आप मॉजरेला चीज या प्रोसेस चीज डाल सकते हैं इसे ये भी हल्दी होता है इसमें परोटीन और केल्शयम होता है साती साथ साथ बनाई हुईँ सब्जी डालनी है और इसे फोल्ड करना यह अब देखिए हम इसे बिलकुल ट्राइंगल में फोल्ड कर रहे हैं और अच्छे से इसे फोल्ड करने के बाद ये देखी ये हमारा नान पीज़ा बनकर तयार हो चुका है जो बिल्कुल हेल्दी तरीके से बना है इसमें आटा साथी साथ सब्जिया और चीज है तो लगभग तीन मैंने नान बना लिये हैं और यहाँ पर मैंने एक किचन नैपकीन ले लिया है इसके अंदर मैंने दो से तीन नैपकीन और रखे हैं और इसकी हम पोटली बना रहे हैं तो अच्छे से इस पर गाठ या नौट बांद लीजी और अब जो हमारा पीजा हमने बनाया है उसे उल्टा रखना है मतलब जहां पर हमने जॉइंट बनाये थे जो हमने सारे जॉइंट चिपकाए थे वहां पर आपको पानी लगाना है पानी लगाने के बाद हमें इसे गर्मा गरम तवे पर चिपकाना है तवे पर 2-3 नान एक साथ चिपका कर इसे सिख सकते हैं लेकिन मैं आपको दो तरीके से ये पिजा नान सेकर दिखाऊंगी एक बनायेंगे हम तवे पर और दूसरा तरीका कुकर में देखेंगे तो थोड़ा सा इसे पका लेना है, जैसे जैसे इस पे बबलज आएंगे, हमें गैस की तरफ तवे को उल्टा करना हैं और इसे गैस में सीखना हैं और जैसे आप इसे 5 से 6 मिनट सीखेंगे ये देखें, फुले फुले पिज़ा नाण बनकर तयार हो जाएंगे और जैसे आप इसे निकालेंगे न, उल्टी साइड भी आप देखेंगे, बहुत अच्छे से ये सिका है, बिलकुल तंदूर जैसा ही ये लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि हमने इसे तंदूर में पकाया है, और ये देखे दोस्तो, इसे हमने पलेट में रख दिया है, इसके से बच्चों को आप सब्जी रोटी देशी घी बहुत आसानी से खिला सकते ही और अगर आप उनके टीफिन में देंगे तो आपका टीफिन हमेशा खाली ही नजर आएगा बहुत बच्चों को पसंद आता है अब दूसरा तरीका कुकर में देख लेते ही तो नान के ऊपर फिर और इने सेख सकते ही जैसे जैसे यह पकेगा यह फुलने लगेगा और जैसे यह हलका फुलेगा न हमें इसे उल्टा करके गैस की तरफ सेखना ही मतलब कुकर को उल्टा करना है और अच्छे से गैस की आज़ पर इसे सेखना ही तो जैसे मैंने इसे 2-3 मिनिट रखा तो यह देखे दोस्तों यह फुलने लगे हैं लेकिन अभी यह अच्छे से पके नहीं हैं तो मैंने फिर से इसे गैस पर उल्टा रख दिया और अब देखिए दोस्तों लगवग 2-3 मिनिट हो चुके हैं और काफी अच्छे तरीके से यह फुल चुके हैं एक नान में से तो मेल्टे आटे वाला नान पीजा खिला देंगे तो बच्छे बाहर वाला वो जंक फूट जो पीजा होता है उसे खाना भोल जाएंगे जिसमें ब्रेड होता है मैदा होता है घर पर आप यह आसान तरीके से शांदार नान पीजा खिलाएंगे तो बच्छे बाहर का पीजा बर्गर भोल जाएंगे यह देखे दोस्तों मेल्टेड चीज के साथ यह सब्जियां और यह कुकर में पका है तो बिल्कुल तंदूर जैसा ही इसमें टेक्शर और कलर आया है तो दोस्तों अगर आज की यह हेल्दी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो छोटी सी रिक्वेस्ट है इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा